एक बार एक शहर में दो दोस्त रहते थे वो दोनों दोस्त एक दिन समुद्र किनारे शंक इखटा करने के लिए गए ताकि उन्हें शंकों को बेच कर वो अपने लिए कुछ पुझी जमा कर पाए दोनों दोस्त शंक इखटा करी रहे थे तबी पहले वाले दोस्त को एक बड़ा शंक मिल गया और ये देखकर दूसरे वाले दोस्ते के मन में आया कि यार इसे तो बड़ा शंक मिल गया अब ये मुझे से ज़्यादा पेसा कमा लेगा तो फिर उसने सोचा कि अब मैं भी सिर्फ बड़ा शंकी डूड़ूगा ताकि मैं भी ज़्यादा पेसा कमा पाऊ तो अब वो लगया बड़ा शंकी तलाश में उसने खूब ढूडा खूब मेनत की लेकिन फिर भी उसे बड़ा शंक हासिल नहीं हुआ और उस बड़े शंक के चक्कर में उसे जितने भी छोड़े शंक मिलते उन सारे शंकों को उठा करके फेक देता क्योंकि उसके दिमाग में वो बड़ा शंक था कि मुझे किसी भी हालात में वो बड़ा शंक चाहिए ताकि मैं थोड़े ज़्यादा पेसे कमा पाऊ तो बड़े शंग की तलाश में दोपर से शाम हो गई शाम से रात हो गई तो ना तो उसे बड़ा शंग मिला और बलकि जो छोड़े शंग उसे मिले थे उन शंगों को भी उसने फेक दिये तो उसके हाथ में कुछ नहीं आये और जो पहला वाला दोस्त था उसके पास एक बड़ा शंग था और कुछ छोड़े शंग थे तो रात होगी और वो दोनों दोस्त घर जाने लगे तो घर जाते वाक्त पहला वाला जो दोस्त था उसने अपने शंक बेज दिये तो उसके पास एक जो बड़ा शंक था उसके उसे मिले एक हजार रूपे और जो छोड़ी-छोड़ी शंक उसके पास में थे उसके उसे मिले तीन हजार रूपे और ये जानकर उस दूसरे वाले दोस्तों को बहुत दूख हुआ कि काश भून छोड़े छोड़े शंकों को फेकता नहीं तो अभी मेरे पास इससे भी ज़्यादा कमाई होती उसकी दोस्तनों से बताया कि जो छोड़े छोड़े शंकों ने फेक दिये थे न उनी को मैंने अपने पास कलेट कर लिया और उनी के वैसे मुझे मिले 3000 रुपे और ये जानकर हो दूसरा वाला दोस्त और भी ज़्यादा निराश हो जाता है इस कहानी को बताने का मेरा मकसद बिल्कुल साफ है कि हम बड़ी बड़ी चीजों के चकर में कई सारी छोड़ी छोड़ी चीजे या फिर ये कही कि कई सारी छोड़ी छोड़ी मों के हाथ से गवा देते हैं हम अमारी day-to-day life में भी कई सारी छोड़ी छोड़ी चीजों को इग्नॉर करते हैं लेकिन ये बार आपको जान देनी चाहिए कि ये छोड़ी छोड़ी चीजे आगे जाकर बहुत विशाल रो धरन कर लेती है हर छोड़ी चीज पर ध्यान लगाओ उसे इग्नॉर मत करो आगे जाकर आपको इसकी आहिमेद पदा चलेगी मैं ये भी नहीं किराओ कि आप छोटा सोचो और छोटा ही करो मेरा कहना का मतलब भी है कि आप सोचो बड़ा लेकिन उसके लिए हर वो छोटा काम करो जिससे कि आपका लक्ष आपको हासिल हो दोनों दोस्तों का लक्ष एक ही था वो था पेजा लेकिन पहले वाले दोस्तों ने बड़े पर भी फोकस किया और छोटे पर भी फोकस किया और दोसरे वाले दोस्तों ने से बड़े पर फोकस किया छोड़ी छोड़ी चीजों को इग्नोर कर दिया और जहां उसे ज़्यादा पैसे मिलने चाहिए थे वहां उसे एक रूप्या भी नहीं मिला और अंत में सिर्फ इतना ही कहना चाहोगा कि छोड़े छोड़े बदलाव ही बड़ी काम्याभी का हिस्सा होते हैं इसी तरह के और भी वीडियोस को देखने के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें मैं मिलूँगा आपसा अगले वीडियो में तब तक लिए चाही हिन जाई भाराट